बोलो Shri Prannath प्यारे की जय। बोलो श्री Satguru महाराज की जय। कहे हुक्मे श्री महामती मोमिनो, हक इश्क बोले बेशक। इश्क रब्द वाहिदत में, हक उलट हुए आशिक, हक उलट हुए आशिक। हक़ मेहेबूब का जवाब। रूहों मेरे तुम्हारा आशिक, मैं सुख सदा तुम्हें चाहूं। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। अक्षरातीत धामधनी श्री राज जी, सिनगार ग्रन्थ के इस प्रकरण में हम सभी ब्रह्म सृष्टियों को सामूहिक रूप से संबोधित कर रहे हैं और सबको जवाब दे रहे हैं। प्रकरण का जो विषय है वो है हक़ मेहेबूब का जवाब, कि जब ब्रह्म सृष्टियों ने ये दावा किया कि हम आशिक हैं, हमारा प्रेम बड़ा है, उसका जवाब इस प्रकरण के माध्यम से दे रहे हैं और कह रहे हैं, रूहों मैं रे तुम्हारा आशिक, है मेरी ब्रह्म सृष्टियों, मेरी रूहों, मैं तुम्हारा आशिक हूँ। वैसे अगर मारिफत की अवस्था में देखें तो आशिक और माशूक में कोई फ़र्क नहीं है, लेकिन चूंकि यह वर्णन हो रहा है इस संसार में, और इस संसार में मारिफत को सिर्फ अनुभव किया जा सकता है, व्यक्त जब भी होगा तो वो हकीकत की अवस्था में ही होगा। इसीलिए श्री राज जी हम सभी ब्रह्म सृष्टियों को कह रहे हैं, मैं तुम्हारा आशिक हूँ। और आशिक होने का लक्षण क्या है? प्रेमी और प्रेमास्पद में, आशिक और माशूक में दोनों का लक्षण क्या है कि जब जिस अवस्था में कोई प्रेम दे रहा है तो उस अवस्था में प्रेम देने वाला आशिक है, और जिसको प्रेम दिया जा रहा है अथवा जो प्रेम को ग्रहण कर रहा है वो माशूक है। अगर इसी जागनी के ब्रह्मांड में कोई ब्रह्म सृष्टि जागृत होकर के जागृत अवस्था में राज्य से प्रेम करती है, और जिस तरह से इंद्रावती जी ने अपना सर्वस्व न्योछावर किया राज्य को रिझाने के लिए, वैसी अवस्था अगर कोई आत्मा बना पाती है तो उस अवस्था में उस ब्रह्म सृष्टि को आशिक कहा जा सकता है। लेकिन केवल उस अवस्था में। आशिक और माशूक में वैसे कोई भेद नहीं है, सिर्फ अवस्था का भेद है कि जिस समय राज्य प्रेम दे रहे हैं उस समय में वो आशिक हैं, और ब्रह्म सृष्टियाँ अगर प्रेम दे रही हैं राज्य को तो उस समय में वो मासुक हैं। अब इस जागनी के ब्रह्मांड में श्री राज जी इस प्रकरण के माध्यम से अनेक ऐसे उदाहरण दे रहे हैं आगे, जिसमें उन्होंने अपने प्रेमी होने के, अपने आशिक होने के दावा को पूरा किया है। कहते हैं, वास्ते तुम्हारे कई विध के इश्क अंग उपजाऊं, तुम्हारे लिए ही कई विध के अर्थात कई तरह से, अनेक प्रकार से मैं तुम्हारे हृदय में इश्क अथवा प्रेम उत्पन्न करने का प्रयास कर रहा हूँ। वाणी कहती है, हक को काम और कछु नहीं, देवे रूहों लाड़ लज्जत। राज्य के पास और कोई काम ही नहीं है दूसरा करने के लिए। राज्य हमेशा ब्रह्म सृष्टियों को लाड़ लज्जत अर्थात स्वाद, परमधाम के प्रेम का, परमधाम के आनंद का, अपने प्रेम का स्वाद, अपने प्रेम का लज्जत ही देते रहते हैं। और जब वो दे ही रहे हैं तो इसीलिए उन्होंने अपने आप को आशिक कहा। और न केवल परमधाम में, परमधाम में तो हमने दोनों ने वादा किया था और दोनों ने ये दावा भी किया था, राज्य ने भी और ब्रह्म सृष्टि ने भी, कि मैं आशिक हूँ। राज्य ने कहा मैं आशिक हूँ, मेरा प्रेम बड़ा है। ब्रह्म सृष्टियों ने कहा हम आशिक हैं, हमारा प्रेम बड़ा है। तो उसी प्रश्न का समाधान करने के लिए कि कौन, किसका प्रेम बड़ा है, कौन आशिक है, कौन प्रेम देता है, कौन प्रेम लेता है, उसी का ब्यौरा करने के लिए ब्रह्म सृष्टियों की सूरताएं जब इस संसार में आई तो इस संसार में आने के बाद ब्रह्म सृष्टियों को भी चाहिए था कि जो दावा उन्होंने किया है और जो वादा किया है उसको पूरा करें। अगर ब्रह्म सृष्टियाँ इस संसार में आने के बाद राज्य को नहीं भूलती हैं और भूलने के बाद भी जगाने पर भी अगर जागृत होती हैं, तब भी राज्य ने कहा जो पीछे तुम दोस्ती करो तो भी मेरे सच्चे यार। उन्होंने तो अपने तरफ से कोई कसर, कोई कमी नहीं रखी है। पहले उन्होंने अपने प्रेम का उदाहरण दिया कि मैंने कहाँ कहाँ पर तुमसे प्रेम किया, कहाँ कहाँ पर तुमसे ज़्यादा प्रेम किया। सबसे पहले वो कहते हैं मैं आशिक तुम्हारा कहलाया, मैं लिखे इश्क के बोल। चाहे आप कुरान में देख लें, चाहे आप वाणी में देख लें, राज जी कह रहे हैं कि वो जो प्रेम के बोल हैं, वो जो इश्क के बोल हैं, मैंने ही लिखा है। और उसमें कुरान के अंदर भी खुदा को मोमिनों का अथवा रूहों का आशिक कहा है। कहते हैं माशुक कर लिखे तुमको, मैंने उसमें भी तुम्हें माशुक ही लिखा, सो भी लिए ना तुम कौल। और राज जी कह रहे हैं कि तुमने तो उन वचनों को भी नहीं लिया। अब उन्होंने उदाहरण दिया आगे, कहते हैं अव्वल बीच और आखिर लिख लिखे तीनों ठौर निशान। अव्वल का मतलब इस सृष्टि की शुरुआत में, अथवा ब्रह्म सृष्टियां जब परम धाम से आई तो सबसे पहली जो लीला हुई ब्रज के अंदर, चाहे रास में हो चाहे जागनी के ब्रह्मांड में हो, हर क्षेत्र का, हर लीला का, हर घटना का प्रमाण दे करके, निशान का मतलब संकेत, ब्रज का भी संकेत दे रहे हैं, रास का भी दे रहे हैं, और इस जागनी के ब्रह्मांड में भी किस तरह से राज्य अपने प्रेम को निभा रहे हैं वो सारे उदाहरण दिखा रहे हैं राज्य। और कहते हैं ए बीतक हम तुम जानही, भेजी तुमको पहचान। जो लीला राज्य और ब्रह्म सृष्टियों के बीच में हुई उन लीलाओं को और कोई जान नहीं सकता है। ब्रज की लीला का वर्णन करने वाले दुनिया में बहुत हैं, भागवत के माध्यम से, पुराणों के माध्यम से ब्रज की लीला का वर्णन करने वाले वो वर्णन करेंगे तो कृष्ण जी की अन्य अनेकों लीलाओं का वर्णन करेंगे। राधा और कृष्ण जी के बीच के प्रेम का भी वर्णन करेंगे, गोपियों के साथ कैसी लीला होती थी उन लीलाओं का भी वर्णन करेंगे। लेकिन जिसके पास तारतम्य ज्ञान नहीं है उनमें से किसी को पता ही नहीं कि वो जो प्रेम की लीला थी वो किसकी थी। उनके लिए तो ग्यारह वर्ष बावन दिन वाले कृष्ण का स्वरूप, ग्यारह दिन वाले कृष्ण जी का स्वरूप और आगे के 112 वर्ष वाले कृष्ण जी के स्वरूप में उन उनके लिए कोई भेद ही नहीं है। इस भेद को तो कहते हैं सो ए बी तक हम तुम जान ही, इसको और कोई जान ही नहीं सकता है। उन्होंने कहा जैसे उदाहरण इस प्रकरण में आगे दे रहे हैं वैसा ही उदाहरण बीतक के अंदर भी आता है। जब हम शुक्राना आकोट का प्रसंग पढ़ते हैं तो उसमें राज्य ने किस किस तरह से हम पर मेहर की है, उन कृपाओं का वर्णन किया है कि किस तरह से ब्रज में राज्य ने हमारे साथ अपने प्रेम संबंध को निभाया। जिस ब्रज की चरण धूलि को पाने के लिए, जिस ब्रज की रेणु को पाने के लिए ब्रह्मा विष्णु महेश लालायित रहते हैं, जिस भागवत के अंदर एक प्रसंग आता है उसमें लिखा है कि भगवान जी कहते हैं कि मैं उन ब्रह्म मुनियों का चरण रज पाने के लिए उनके पीछे पीछे घुमा करता हूँ, ब्रज लीला के प्रसंग में। तो जिन भगवान जी के विषय में वर्णन किया गया है कि वो भी ब्रज की रेणु अथवा ब्रज वधुओं की चरण रज पाने की इच्छा करते हैं, शुक्राना आकोट में प्रसंग आता है कि उस ब्रज में हम ब्रह्म सृष्टियों ने लीला की थी, जिसको इस संसार में इतनी बड़ी शोभा दी गई है, इतनी बड़ी महिमा दी गई है। जिस रास की रात्रि का दर्शन पाने के लिए, जिस रास की लीला में प्रवेश करने के लिए इस संसार के सबसे बड़े योगी योगीराज शिव तपस्या कर रहे थे, वो चाह रहे थे वहाँ पर जाना। नरसिंह मेहता जैसे भक्त चाहते हैं कि रास का दर्शन मिले। सुखदेव जी जैसे ज्ञानी, उनके जैसे तपस्वी जिन जो अक्षर की पंच वासनाओं में से एक माने जाते हैं, वो भी जिसकी लीला का वर्णन नहीं कर पाते हैं। उस रास की लीला में हमने ही भाग लिया था और हमने ही वहाँ पर राज्य के साथ आनंद की लीला की थी। तो ये राज्य का प्रेम नहीं तो और क्या है कि वो भिन्न भिन्न स्थितियों में, भिन्न भिन्न अवस्थाओं में जाकर के हमारे साथ वो उस प्रेम के संबंध को निभा रहे हैं। परम धाम में तो जो प्रेम है वो है ही, परम धाम से बाहर ब्रज के अंदर भी, रास के अंदर भी, और जब हम ब्रज और रास के बाद इस जागनी के ब्रह्मांड में आते हैं तो जागनी के ब्रह्मांड में ही देख लीजिए कि जिस ब्रह्म की सत्ता के स्वरूप अक्षर ब्रह्म, राज्य के सत्ता के स्वरूप अक्षर ब्रह्म के द्वारा ऐसे करोड़ों ब्रह्मांड बनते हैं और मिटते हैं, वैसा सामर्थ्यशाली परमात्मा जब इस जागनी के ब्रह्मांड में आया है तो ब्रह्म सृष्टियों को जगाने के लिए प्रकृति की सारी मर्यादाएं रखते हुए कभी वो मंदसौर के अंदर आठ आठ महीने तक भिक्षा से मांगे हुए अन्न के द्वारा गुजारा करता है, कभी वो ब्रह्म सृष्टियों को जगाने के लिए पैदल चल रहा है, अनेकों कष्ट सह करके अपना जो किया हुआ दावा था, वादा था, उस वादे को पूरा कर रहा है। उसके बाद भी उस पर लांछन लग रहे हैं। श्री जी के ऊपर बहुत सारे ऐसे आरोप लगे और वो भी उन्हीं सुंदर साथ ने लगाए जो श्री जी को कभी राज्य कहते हैं, कभी धामधनी कहते हैं, कभी Prannath कहते हैं, जिनके नाम पर सर्वस्व छोड़ करके आए हैं, वही सुंदर साथ कभी आरोप लगा रहे हैं कि हम तो व्यर्थ में ही इनके लिए घर छोड़ करके आए, इनके अंदर तो कोई शक्ति ही नहीं है, कभी उन पर भरोसा नहीं रखा जाता है।
फिर भी उसने अपने आशिकी के उस वादे को, अपने प्रेमी होने के उस वादे को पूरा किया, ब्रज में भी, रास में भी और इस जागनी के ब्रह्मांड में भी। अब जैसा कि हम किरंतन के अंदर पढ़ते हैं, किरंतन वाणी में एक दो प्रकरण ऐसे आते हैं जिसमें हम ब्रह्म सृष्टियों को सिखापन देने के लिए इस संसार के मायावी प्रेमियों का उदाहरण दिया गया है। ऐसे उदाहरण हम पहले भी अन्य चर्चाओं में सुन चुके हैं, किरंतन वाणी के अंदर भी सुन चुके हैं, प्रकाश की वाणी में भी सुन चुके हैं, जिसमें किरंतन के अंदर विशेष रूप से इंद्रावती जी ने कहा कि आगू आशिक ऐसे कहे जो माया थे उत्पन्न, कोट बेर मासूक पर उड़ाए देवे अपना तन। इस संसार के भी जो प्रेमी अपने आप को कहलाते हैं वो करोड़ों बार, एक बार नहीं, वैसे तो संभव एक ही बार होता है, एक बार अपना तन समाप्त कर दिया, दूसरी बार संभव ही नहीं होता, लेकिन उन आशिकों का ये कहना होता है कि अगर संभव हो तो करोड़ों बार भी मैं अपने माशुक पर, और सिर्फ माशुक पर नहीं, माशुक की खबर देने वाले पर भी करोड़ों बार मैं अपना सर्वस्व न्यौछावर करने के लिए तैयार हूँ। फिर अगली चौपाई में इंद्रावती जी कहती हैं, जीव माया की ऐसे करे कईयों देखे दृष्टि। इस संसार में बहुत सारे लोगों ने अपनी दृष्टि से ऐसे अनेकों उदाहरण देखे हैं, वो भी उन पर यूं करे, हम तो हैं ब्रह्मश्रेष्ठ, हमने तो अपने आप को ब्रह्मसृष्टि कहा है, हमने अपने आप को राज्य का आशिक का इस संसार में भी तारतम्य ज्ञान मिलने के बाद हमने कभी भी अपने आप को आशिक से, मारिफत की अवस्था से नीचे कभी भी अपन, अपना आंकलन नहीं किया है। चलिए, एक ईमान के दृष्टि से, दृढ़ ईमान की दृष्टि से अपने आप को राज्य का प्रेमी समझना, आशिक समझना कोई गुनाह नहीं है, लेकिन सिर्फ दावा करना और रहनी में कोई भी चीज़ न लाना, रहनी में न उतारना, ये सबसे बड़ा गुनाह है। हम अपने आप को कहते हैं कि हमारे अंदर राज्य के लिए ईमान है, हमारे अंदर वाणी की समझ है, हमारे अंदर राज्य के लिए इश्क है, तो ऐसी अवस्था में हम सब ब्रह्मसृष्टियों को राज्य एक मीठे तरह से, मधुर रूप से ताना मार रहे हैं। इसी प्रकरण में आगे राज्य हम सब ब्रह्मसृष्टियों को कहते हैं, श्याबास तुम्हारी अरवाहों को, श्याबास हैड़े सखत। जब अति हो जाती है तो ऐसी अवस्था में माता पिता क्या करते हैं अपने बच्चों को जब अगर बच्चे समझते नहीं हैं किसी बात को और बार बार वही गलती करते हैं। जैसे मान लीजिए उदाहरण के लिए एक माँ अपने बेटे को कहती है कि बेटा उस तरफ काई है, काई तो समझते हैं फिसलन होती है जिस जगह पर, तो वो कहती है कि बेटा उस तरफ मत जा। बेटा जाने का प्रयास करता है, माँ पकड़ करके ला, लाती है और वापस कमरे में उसको रखती है, खाट के ऊपर पलंग के ऊपर रखती है। थोड़ी देर के बाद फिर बेटा जिद्दी करता है कि नहीं नहीं मुझे कुछ नहीं होगा, मैं नहीं गिरूंगा, मुझे चलना आता है, माँ मैं बड़ा हो गया हूँ। फिर बेटा जाता है, माँ फिर से पकड़ करके ले आती है। उसके बाद बेटा फिर से जब नहीं समझता है, बेटा चला जाता है काई में, फिसलन में, और उसके बाद गिर जाता है। तो माँ क्या करेगी ऐसी अवस्था में? बोलेगी बहुत अच्छा, अब समझ में आया। ब्रह्म सृष्टियों को भी राज्य वाणी में, चूंकि ये सिंगार की वाणी है, रास से लेकर के रास के अंदर राज्य ने ब्रह्म सृष्टियों को माया की पहचान करा दी, माया को छोड़ने का तरीका बता दिया, माया को जीतने का तरीका बता दिया। प्रकाश के अंदर जीव को भिन्न भिन्न प्रकरणों के माध्यम से, भिन्न भिन्न घटनाओं के उदाहरणों के माध्यम से प्रबोधित किया और जीव को जागृत करने का प्रयास किया। कलश के अंदर भी इसी तरह से जीव को जागृत करने के लिए और फिर आखिर के प्रकरण में अब जाग देखो सुख जागनी के माध्यम से ब्रह्म सृष्टियों को न सिर्फ जीव की बल्कि आत्मा की जागनी के लिए और फिर परात्म की जागृति के लिए भी प्रेरित और संकेत किया गया। उसके बाद जैसे जैसे हम वाणी की गहराइयों में क्रमशः बढ़ते जाते हैं, किरंतन, उसके बाद खुलासा खिलवत तक जब हम पहुंचते हैं तो खिलवत में पहुंचते पहुंचते अगर हम वास्तव में सच्चे दिल से वाणी को अपने हृदय में उतार रहे होते तो खिलवत खाना हमारे हृदय में बन जाता, परमधाम अर्श अजीम और खिलवत खाना हमारे हृदय में बस जाता। लेकिन जब कुछ नहीं हुआ, इतना समझाने के बाद भी समझ में नहीं आया, और ये जो प्रकरण है मेरे ख्याल से सिंगार का आखिरी प्रकरण है। और जब सागर के अंदर और सिंगार के अंदर कुल मिलाकर के सात बार राज्य के सिंगार का वर्णन किया, राज्य की शोभा का नख से लेकर के शिख तक वर्णन किया, परिक्रमा ग्रंथ के अंदर परम धाम के 25 पक्षों का वर्णन किया, सागर के अंदर मूल मिलावे का वर्णन किया, हमारी परातम की शोभा का वर्णन किया। जब इतना सब कुछ सुनने के बाद भी, पढ़ने के बाद भी, सौर करने के बाद भी, बौद्धिक दृष्टि से समझने के बाद भी जब हमारी रहनी में कोई फर्क नहीं आया, तब जाकर के राज्य ने कहा शाबाश तुम्हारी अरवाहों को।
अति होने के बाद कहते हैं तुम्हारी आत्माओं को शाबाशी है, शाबाश हेड़े सखत। हेड़ा कहते हैं हृदय को, कि हमारा जो कठोर हृदय है, जो इतनी वाणी पढ़ने के बाद भी रास से लेकर के श्रृंगार तक आते आते अगर अब भी समझ में नहीं आ रहा है तो हमारे ऐसे कठोर हृदय को शाबाशी है। शाबाश तुम्हारी बेशकी, अगर तुम कहते हो कि तुम्हारे पास बेशक इलम है, संशय रहित ज्ञान है, तो उस बेशकी को, जो तुम्हारी बुद्धि बेशक हुई है, उस बेशकी को भी शाबाश है। कहते शाबाश तुम्हारी निस्बत, तुम दावा तो करते हो कि राज्य के साथ मेरे साथ तुम्हारा निस्बत है, लेकिन उस निस्बत के हिसाब से कैसा व्यवहार होना चाहिए, कैसी रहनी होनी चाहिए। एक राजा के साथ अगर अपना संबंध है ऐसा हम कहते हैं, तो एक रानी का कर्तव्य क्या होना चाहिए। इसी तरह से राज्य कहते हैं शाबाश तुम्हारे निस्बत। अगली चौपाई में कह रहे हैं धन धन तुम्हारे ईमान, कि हे रूहों हे ब्रह्म सृष्टियों, तुम्हारा ईमान धन्य धन्य है। तुमने जो ईमान के विषय में कहा है, ईमान धन्य धन्य है, धन धन तुम्हारे सहूर, तुम्हारी जो समझ है और तुम्हारी जो चाल चलन है। सौर का मतलब समझ भी होता है और प्रसंग के हिसाब से चाल चलन को भी बोलचाल की भाषा में सौर कहा जाता है। कहते धन धन तुम्हारे ईमान, धन धन तुम्हारे सौर, धन धन तुम्हारी अकलें, तुम्हारी बुद्धि भी धन्य धन्य है जिस बुद्धि में इतनी समझ भरी पड़ी है, जिस बुद्धि में इतना अधिक ज्ञान भरा पड़ा है, उस बुद्धि को भी धन्यवाद है। कहते भले जागे कर जहूर। अगर प्रयास करके कोई जागृत हो जाता है तो सब कुछ धन्य धन्य है सामान्य रूप में, और अगर जागृत नहीं हो पाता है तो फिर उनको व्यंग्यात्मक रूप से कहा जा रहा है कि तुम धन्य धन्य हो। जिस तरह से मैंने माता और पुत्र का उदाहरण दिया था। राज्य ने जो ये दो चौपाई ब्रह्म सृष्टियों को कही, अगर सच्चे दिल से कोई राज्य को याद करता है, कोई अगर उनसे प्रेम करने का दावा करता है, तो इन दो चौपाइयों के सुनते ही हमें ये शुद्ध समझ आ जानी चाहिए। और वैसे तो जिनको इतनी जल्दी समझ में आ जाए इन दो, सिर्फ दो, इन दो चौपाइयों से, तो इससे पहले तो कम से कम दस हजार चौपाइयाँ हम सबको प्रबोधित करने के लिए है। लेकिन फिर भी इतना होने के बावजूद यहाँ आकर के भी अगर धीरे धीरे निर्मलता आई है जीव की, और इन दो चौपाइयों के सुनने के बाद अगर हम जागृत हो जाते हैं, अगर हमें सुध आती है, तो तब भी कोई देर नहीं हुई है, तब भी कोई विलंब नहीं हुआ है। लेकिन अगर इतना सुनने के बाद भी हमें समझ में नहीं आ रहा है तो फिर चाहे सिंगार हो चाहे आगे सिंधी मारिफत की चर्चा हम सुनते रहें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। इसलिए महामती जी इसी प्रकरण की अंतिम चौपाई में कहते हैं, देखो अचरज महामत मोमिनो। अचरज कहते हैं आश्चर्य को, जो बेशक हुए हो तुम। आपने तो क्या दावा किया कि हमारे पास बेशक इल्म है, हर प्रकार के संशय से रहित करने वाला ज्ञान है, लेकिन महामती जी कहते हैं कि देखो कितने आश्चर्य की बात है, राज्य ने हमें इतनी बुजुर्गी दी, इतनी शोभा दी, बेशक इलम की शोभा दी। दुनिया में, इस संसार में, हम कहने को तो कहते हैं कि संसार में, संसार के धर्म ग्रंथों का ज्ञान जहाँ जाकर के समाप्त होता है वहाँ से हमारे ज्ञान की शुरुआत होती है। जब इतनी बड़ी शोभा, इतनी बड़ी महिमा राज्य ने दी, तो जैसे कि मैं पिछली चर्चाओं में भी कह चुका हूँ कि जितना अधिक अधिकार होता है उसके साथ कर्तव्य भी उतना ही बड़ा जुड़ा होता है। जितना बड़ा अधिकार उतना बड़ा कर्तव्य, और हम जितने अधिक अपने कर्तव्य का पालन करते हैं हम उन अधिकारों को लेने में भी उतने ही ज़्यादा स्वतंत्र होते हैं। अगर हम कर्तव्य का पालन ना करें, केवल अधिकारों की ही चर्चा करते जाएं कि हमारे पास इतना बड़ा अधिकार है, ब्रह्मांड को मुक्ति देने का अधिकार है, राज्य को, हम खटरितों की वाणी पढ़ करके बौद्धिक रूप से भले ही ये कह दें कि जैसे इंद्रावती जी ने ये दावा किया कि मैं अपने हृदय रूपी पिंजरे में राज्य को विराजमान करा के, राज्य को बंद करके, राज्य को एक तोते के रूप में बंद करूं और अपना, अपने प्रेम रूपी अंगूर को राज्य को खिलाऊं। अब बौद्धिक दृष्टि से तो ये कहा जा सकता है कि ब्रह्म सृष्टि इस तरह की अधिकारिणी है कि राज्य को अपने हृदय रूपी पिंजरे में तोता बना करके बंद रख सकती है, लेकिन ये सिर्फ बौद्धिक दृष्टि हुई। कोई भी तारतम्य लेने वाला सुंदर साथ वाणी को जब पढ़ेगा, खटरितु की उन चौपाइयों को पढ़ करके अपने बुद्धि बल से ये कह सकता है कि मैं राज्य को अपने हृदय रूपी पिंजरे में बंद करूं, लेकिन बौद्धिक रूप से कहना और वास्तव में उसको करना दोनों में बहुत अंतर है। हम पढ़ने के बाद, वाणी को पढ़ने के बाद ऐसी चौपाइयाँ कहते हैं बौद्धिक दृष्टि से। इंद्रावती जी ने जब राज्य को अपने हृदय में विराजमान किया उसके बाद वाणी कही, दोनों अवस्थाओं में फर्क है। तो महामती जी कहते हैं, देखो अचरज महामत मोमिनो, जो बेशक हुए हो तुम। आप सबको बेशक होने का जो एक सौभाग्य प्राप्त हुआ है, बेशक इल्म जो आपको मिला है, महामती जी कहते हैं तुम्हें किन दई एती बुजुर्गी।
कहते हैं कि हे सखियों, हे ब्रह्म सृष्टियों, आप सबको इतनी बड़ी महिमा किसने दी है? बुजुर्गी का मतलब महिमा, महानता अथवा बड़ी शोभा। इतनी बड़ी शोभा किसने दी? जैसे ही इस प्रश्न का उत्तर हम विचार करेंगे, सभी सुंदर साथ पाँच सेकंड के लिए मन में इस प्रश्न का उत्तर विचार कीजिए कि हमें जितनी भी महानताओं का वर्णन किया कि राज्य राज्य ने हम पर जो जो भी मेहर की है, अगर हमें कोई पूछे कि जो कुछ भी हमें हासिल हुआ है, चाहे वो बेशक इल्म हो, चाहे राज्य को अपने हृदय में बसाने का सौभाग्य हो, चाहे परम धाम की लीलाओं को अपने हृदय में बसाने का सौभाग्य हो, ये हमें किसने दिया? हमारा जवाब क्या है? राज्य ने। सबने, सभी ये जवाब देंगे। ये जो प्रश्न पूछा है, हम सब ब्रह्म सृष्टियों के लिए बहुत एक गहराई की बात है कि ये प्रश्न पूछा क्यों जा रहा है। शायद अब तक हमने कभी विचार नहीं किया होगा कि महामती जी के हृदय में विराजमान होकर के राज्य ये प्रश्न क्यों पूछ रहे हैं। तुम्हें किन दई एति बुजुर्गी, इतनी बड़ी शोभा तुम्हें किसने दी, ये प्रश्न क्यों पूछा जा रहा है? ये प्रश्न पूछने के पीछे कारण क्या है? जैसे क्या होता है, एक अगर कहीं शास्त्रार्थ हो रहा हो, कोई बहुत बुद्धिमान व्यक्ति हो, तो बहुत बुद्धिमान व्यक्ति शास्त्रार्थ में कभी भी सीधा सीधे प्रश्न नहीं पूछता है। पहले उसको पता होता है कि उत्तर क्या आने वाला है, तो उस हिसाब से वो प्रश्न पूछता है। पहले वो अलग से प्रश्न पूछता है, जब उसका उत्तर उसको मिल जाता है तो वो उसके बाद अपना जो वास्तविक प्रश्न होता है तब रखता है। वास्तविक प्रश्न इस प्रकरण में राज्य ने रखा ही नहीं है। वो हमें समझने की बात है। इस प्रकरण की अंतिम चौपाई में राज्य ने जो बात कही है, ये अंतिम चौपाई राज्य की द्वारा इस प्रकरण के पहली चौपाई में कही गई बात को सत्य साबित करता है। सत्य साबित क्या करता है? झगड़ा इस बात का है कि आशिक कौन है, आशिक कौन है इस बात का झगड़ा है। और आशिक का अर्थ आप सबको पता है कि जो प्रेम देने वाला है वो आशिक है। पहली चौपाई में राज्य कह रहे हैं, रूहों मेरे तुम्हारा आशिक, मैं आशिक हूँ। अगर आप पूरे प्रकरण में आप ढूँढने लग जाएँ कि नहीं हम आशिक हैं, आप सिद्ध करने की कोशिश करें, तो पूरे प्रकरण में तो ये बात बता दी गई है कि मैंने तुम्हें ये दिया, मैंने तुम्हें वो दिया, ब्रज में मैंने ऐसा किया, रास में ऐसा किया, जागनी के ब्रह्मांड में आने के बाद मैं ऐसा कर रहा हूँ, आपको ये ये शोभा मैंने दी है। अब जैसे ही अंतिम चौपाई हम पढ़ते हैं कि तुम्हें किन दई एती बुजुर्गी, आपको इतनी बड़ी महिमा किसने दी? प्रश्न पड़ते ही अपने आप हमारे हृदय से उत्तर आता है कि ये सब तो हमें राज्य ने दिया है। और जब हमने आशिक का अर्थ हमने सुना, जो देने वाला है वो आशिक है। जब हमारे हृदय में अपने आप ही ये उत्तर आ गया कि ये सब बुजुर्गी राज्य ने दी है, इसका मतलब ये साबित हो गया कि राज्य हमारे आशिक हैं। तो राज्य ने हर तरह से घेर करके अपने आप को आशिक साबित कर दिया। कहते तुम्हें किन दई एती बुजुर्गी, दिल अर्श कर बैठे खसम। तुम्हारे दिल को अर्श दिल कहलाने की शोभा कहाँ से प्राप्त हुई? वाणी में एक चौपाई बहुत ही साफ स्पष्ट रूप से ये बात कहती है कि इन गुनहगारों के दिल को अर्श कर बैठे मेहरबान, जो खेल मांगने का गुनाह किया है और इस संसार में आने के बाद जिन आत्माओं का, आत्माओं की जो दृष्टि है, जिन जीवों के ऊपर बैठी हुई है, उन जीवों को तो कभी भी ये सौभाग्य प्राप्त होने वाला नहीं था कि उस जीव के हृदय में परमधाम की शोभा विराजमान हो जाए। लेकिन ब्रह्म सृष्टियों के इस संसार में आने के कारण राज्य ने जब उन पर मेहर की तो जीवों को भी वो सौभाग्य प्राप्त हुआ और ब्रह्म सृष्टियां इस संसार में आई तो राज्य ने अपने आशिकी का दावा पूरा करते हुए इन गुनाह, उन, इन गुनहगारों के दिल को अर्श कर बैठे मेहरबान ये बात कही। तो जब ये बात कही जा रही है, इस चौपाई का जैसे ही हम अर्थ पर गहराई से अगर विचार करते हैं तो राज्य ने अपने आप को आशिक साबित कर दिया है पूरे प्रकरण के माध्यम से। आप शुरू से लेकर के अंतिम तक पढ़ेंगे, आप जैसे ही इस चौ-, इस चरण का अर्थ मन में विचार करेंगे और जो प्रश्न किया कि तुम्हें किन दे एति बुजुर्गी दिल अर्श कर बैठे खसम, इस अर्थ का विचार करते ही हमें ये बात समझ में आनी चाहिए कि जो दे रहा है वही तो आशिक है। तो राज्य हमें इतनी महिमा दे रहे हैं, राज्य हमें इतना प्रेम दे रहे हैं, तो अभी वो आशिक हैं। लेकिन अगर इन प्रसंगों को समझ करके, इन प्रकरणों को समझ करके जब ऐसी अवस्था हमारी बन जाएगी कि राज्य को हम अपने हृदय में बसा लेंगे, राज्य जब तक हमारे हृदय में बैठे नहीं हैं, वैसे तो हमेशा के लिए बैठे हुए हैं, लेकिन जब तक हमें इस बात का अनुभव नहीं हो जाता तो तब तक राज्य आशिक हैं। लेकिन अगर हम राज्य को अपने हृदय में विराजमान करा लेते हैं और उसके बाद जैसे कि खटे ऋतु में उन प्रकरणों के माध्यम से, उन चौपाइयों के माध्यम से इंद्रावती जी ने कहा कि मैं अपने हृदय का प्रेम राज्य को दे रही हूँ, राज्य को अपने हृदय रूपी पिंजरे में बंद करके प्रेम रूपी अंगूर खिला रही हूँ। जब वो अवस्था बन जाएगी इन प्रकरणों के माध्यम से अपने आप को प्रबोधित करके, जागृत करके, इन बातों को अपने आचरण में रहने में ला करके, तो उसके बाद हम आशिक कहलाएंगे। उस अवस्था में हमें तो कहने की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी कि हम आशिक हैं, अभी तो हम सिर्फ कह रहे हैं। और जब हम वास्तव में आशिकी के अपने दावे को पूरा करेंगे तो तब कहने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, तब तो, तो अपने आप हमारे हृदय में उस प्रेम का लज्जत, उस प्रेम का स्वाद अपने आप ही आता जाएगा।
तो इसीलिए इस प्रकरण को हम समझें। इस प्रकरण में राज्य ने जो हमें मीठी झिड़की दी है, धन धन तुम्हारे ईमान, धन धन तुम्हारे सहूर, इन चौपाइयों के माध्यम से तो हम अपने ईमान को बरकरार रखें, हम अपनी समझ को बनाए रखें और जो ये अवसर मिला है हमें इस जागने के ब्रह्मांड में राज्य को अपने हृदय में बसाने का, तो उस अवसर को हम हाथ से न जाने दें। वर्तमान में जो हम सभी सुंदर साथ को अवसर मिला है, मैंने पिछली चर्चा में भी हम आप सभी सुंदर साथ को एक प्रार्थना की थी कि राज्य हमसे किस तरह से बात कर रहे हैं इस प्रकरण के माध्यम से। शायद आप सबने विचार किया होगा इस प्रकरण को। वैसे तो क्योंकि एक घंटे के अंदर पूरे प्रकरण का हम सार तो नहीं कह सकते, लेकिन जो जो मुख्य मुख्य विषय है उन विषयों पर बात की जा सकती है, तो हमने सिर्फ उन मुख्य विषयों पर बात की है। तो जब आप पढ़ें वाणी को तो इस पूरे प्रकरण को जब हम पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा। और उसके साथ में इस प्रकरण के साथ में और अधिक अगर अच्छे से समझना है तो बीतक के शुक्राना आकोट के प्रसंग को भी पढ़ें कि राज्य हम पर अपने प्रेम संबंध को निभाने के लिए क्या-क्या नहीं कर रहे हैं। आज अगर कोई दुखद परिस्थिति आई भी है तो भी हमें समझना चाहिए वाणी की एक चौपाई जो हम शायद प्रत्येक सुंदर साथ याद रखते हैं कि महामती कहे तुम पर मोमिन हो, दम दम जो बरतत सो सब इश्क हक का पल पल मेहर करत। राज्य का प्रेम है और राज्य की मेहर है जो अभी हमारे साथ घटित हो रहा है, हमें जो ये अवसर प्राप्त हुआ है, तो इस अवसर को हाथ से न जाने देते हुए राज्य के उस इश्क को, राज्य की उस मेहर को अपने हृदय में बसाएं, उस, उसको आत्मसात करें। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। प्रणाम जी।